Hello and welcome back to my channel the Education Hub. तो आज हम class 7 का Civics का चैप्टर पढ़ेंगे, market around us. ठीक है, तीन चैप्टर्स बचे हैं Civics में, फिर Civics हमारी जो है कंप्लीट हो जाएगी। सो, इस चैप्टर में देखते हैं market around us में हमें बताया है कि मार्केट क्या होती है और कितने टाइप्स की मार्केट होती है। ठीक है, तो सबसे पहले जो भी हमें सामान खरीदना होता है, जैसे कि वेजिटेबल्स हैं, साबुन है, टूथपेस्ट है, बिस्किट्स हैं, या फिर नोटबुक हमें ख़रीदना है, वो हम कहाँ से ख़रीदते हैं? कुछ शॉप से ख़रीदते हैं। ठीक है, तो अब देखते हैं शॉप्स और मार्केट्स क्या होती हैं। देखिए, जब बहुत सारी शॉप्स यानी चार पांच शॉप या उससे थोड़ी ज़्यादा एक ही साथ हमें देखने को मिलती है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं मार्केट। अब देखिए, वो मॉल भी हो सकता है, मॉल को भी हम मार्केट कह सकते हैं, या हमारे नेबरहुड में जो मार्केट लगती है, पास पड़ोस में मार्केट लगती है, वो भी मार्केट होती है। कुछ होती हैं, कुछ वीकली मार्केट्स होती हैं जो हफ्ते में एक बार मार्केट लगती है, जिसको हम सोम बाज़ार बोलते हैं, मंगल बाज़ार बोलते हैं, वो भी मार्केट्स होती हैं। ठीक है, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पटरी पे सामान बेचते हैं, वो भी मार्केट्स में सामान बेचते हैं, जो कि आपको फ़ोटोज़ में भी दिख रहा होगा और आप लोगों ने डेफिनेटली कभी ना कभी मार्केट वगैरह गए होंगे या फिर आप मॉल गए होंगे। ठीक है, तो ऐसा तो नहीं है कि आप मार्केट टर्म से पहले कभी नहीं, मतलब मार्केट वर्ड आपने कभी पहले नहीं सुना या ऐसा तो नहीं होगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं वीकली मार्केट क्या होती है। वीकली मार्केट क्या होती है, हफ्ते में एक दिन डिसाइडेड होता है और उस दिन वो मार्केट लगती है, या तो वेनसडे को लग गई या संडे को लग गई, तो जैसा भी वहाँ के लोगों को ठीक लगता है वो उस हफ्ते के एक दिन मार्केट लगाते हैं। उन लोगों की परमानेंट अपनी कोई दुकानें नहीं होती, तो वो लोग क्या करते हैं, स्टॉल्स लगाते हैं, ठेली लगाते हैं और उस पर सामान बेचते हैं। ठीक है, अब देखिए जो वीकली मार्केट्स होती है वहाँ पे जो होता है सामान हमें थोड़ा सस्ते में मिलता है। अब वो सस्ते में क्यों मिलता है, इसके पीछे तीन रीजंस हैं। सबसे पहले उनकी कोई परमानेंट बिल्डिंग नहीं है, तो बिल्डिंग नहीं है तो रेंट नहीं देना, बिजली का खर्चा नहीं देना और बाकी जो भी खर्चा होता है वो खर्चा नहीं देना। दूसरी बात, उनके वो ना तो बड़ी दुकानें हैं उनके पास, वो अकेले दुकान पे का-, दुकान कह रही हूँ, अकेले वो अपने ठेली पे सामान बेचते हैं, अपने स्टॉल में सामान बेचते हैं, तो उन वो नौकर नहीं रखते जिनको उन्हें सामान नहीं देना पड़ता, तो उनको जो पैसे हैं वो नहीं देंगे तो हमें सामान वो सस्ते में मिलेगा। ठीक है, अब क्या होता है कि बहुत सारे लोग होते हैं, जैसे सब्जी आप लेने चलोगे तो पचास लोग सब्जी बेच रहे हैं, कपड़े लेने चलोगे तो पचासों आपको स्टॉल्स मिल जाएंगे कपड़ों के, तो क्या होगा, कंपटीशन बढ़ जाता है। तो जैसे शॉप जो लोग सामान खरीदने जा रहे हैं वो बोलते हैं कि आप मुझे महंगा दे रहे हो, मैं दूसरे वाले से ले लूँगा। तो अब दुकान वाले को भी पता है कि अकेला मैं तो हूँ नहीं जिससे ये बंदे श-, कपड़े खरीदेंगे, तो क्या होता है वो प्राइस को कम कर देते हैं। इसकी वजह से हाँ, जो प्राइस होता है, मतलब जो हमें थोड़ा ना सस्ता मिलता है सामान वीकली मार्केट से। अब उसकी एक एडवांटेज ये है, उसका एक फ़ायदा ये है कि जो भी सामान होता है, जैसे कि सब्जियां हो गई, ग्रॉसरीज हो गई या कपड़े बर्तन, ये सब होता है, ये हमें पास में ही मिल जाता है, ज़्यादा दूर नहीं जाना पड़ता और, अ, रीज़नेबल प्राइस पे भी मिलता है। ठीक है, सबसे पहले तो होती है वीकली मार्केट, जिसके बारे में भी मैंने आपको बताया। फिर होती है shops in the neighbourhood. Shops in the neighbourhood क्या होती है, वो दुकानें जो हमारे आसपास होती हैं जिस पर सामान बिकता है। ठीक है, वो दुकानें से हमारी गलियों के बाहर दुकानें हो गई, हमारी सोसाइटी के बाहर दुकानें हो गई, वो होती हैं शॉप्स इन द नेबरहुड।
जैसे मिल्क परचेज करना है तो वहाँ पे डेयरी की दुकान पे जाएँगे, डेयरी शॉप पे जाएँगे, मिल्क बूथ पे जाएँगे, अब ग्रॉसरीज वगैरह खरीदनी है, वेजिटेबल्स खरीदनी है, उन पे हम जाएँगे, ठीक है। अब ये जो शॉप्स होती है परमानेंट होती है और हमारे घर के पास होती है, इनका एक ज़मीन होती है खुद की, वहाँ पे शॉप्स लगाते हैं, ठीक है। अब क्या होता है, जब हम रेगुलर किसी दुकान से कोई सामान लेने जाते हैं तो वो बंदे भी हमें पहचान जाते हैं, शॉपकीपर भी हमें पहचान जाते हैं, ठीक है। और कभी-कभी क्या होता है, हम लोगों को वो सामान जो है थोड़ा सस्ते में भी दे देते हैं, इसका ये एक फ़ायदा भी है। और कुछ सेलर्स ऐसे भी होते हैं, जैसे हम शाम वगैरह में सब्ज़ी लेने जाते हैं तो हम क्या देखते हैं कि कुछ सब्जी वाले रोज़ उसी जगह पे अपनी सब्जी लगाते हैं रोड साइड पे, तो वो भी शॉप्स इन द नेबरहुड के अंदर आएँगे। अब देखिए नेक्स्ट कौन सी टाइप की शॉप्स होती हैं। नेक्स्ट होती हैं shopping malls, shopping complexes and malls. ये कौन होते हैं? ये अर्बन एरियाज़ में ज़्यादा, मतलब शहरी इलाकों में हमें ज़्यादातर शॉप्स, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स यानी कि शॉपिंग मॉल्स वगैरह देखने को मिलते हैं। मल्टी स्टोर्ड होते हैं। मल्टी स्टोरेड क्या होता है, इसमें कई सारे फ्लोर्स होते हैं, एयर कंडीशन यानी एसी वेसी होते हैं यहाँ पे, और कई सारे फ्लोर्स होते हैं और अलग अलग शॉप्स, अलग अलग क्राइटेरिया होता है, जैसे कि फर्स्ट फ्लोर पे आपको क्लोथ्स मिलेंगे या फिर कुछ भी, लास्ट फ्लोर पे आपको फूड स्टॉल्स मिलेंगे। तो इसमें अलग अलग फ्लोर पे अलग अलग शॉप्स होती हैं। यहाँ पे हमें ब्रांडेड सामान भी मिल जाता है और नॉन ब्रांडेड सामान भी मिल जाता है। और जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ होती हैं यहाँ पे अपनी एडवर्टाइजमेंट करती हैं, हम देखेंगे कि शॉप्स के अंदर बड़े बड़े बोर्ड्स होते हैं, बड़े बड़े ब्रांड्स के नाम भी लिखे होते हैं, ठीक है। लेकिन शॉप्स, शॉपिंग मॉल की एक डिसएडवांटेज ये है कि यहाँ पे ज़्यादातर लोग यहाँ के सामान को अफोर्ड नहीं कर पाते, ठीक है। तो हमने तीन टाइप्स की मार्केट पढ़ी कि कैसी कैसी होती है। अब हम देखते हैं chain of market. Chain of market का क्या मतलब होता है, इसमें हम वो जानेंगे। देखो, अब जो सामान होता है वो कहाँ पे बनता है, फैक्ट्रीज में प्रोड्यूस होता है या तो फार्म्स में प्रोड्यूस होता है, तो सीधे किसानों से आएगा। लेकिन किसानों से सीधा हमारे घर पे सामान नहीं आता, पहले वो फैक्ट्रीज पे जाएगा फिर वो हमारे घर पे जाएगा। अब देखिए, जैसे ये हैं किसान, ये हैं किसान और ये हैं हम, ठीक है। किसानों से हम तक आने में, यानी जो बीच, मतलब हम तक आने में एक बीच का रास्ता होता है, उस बीच के रास्ते में जो प्रोड्यूसर और फाइनल कंज्यूमर आता है उसको हम बोलते हैं ट्रेडर। यानी कि देखिए ये किसान है, ये हम हैं, ठीक है। यहाँ पे ये जो बीच में बंदा है इसको हम बोलेंगे ट्रेडर, यानी कि ये ही होगा जो हम दोनों पर्सन को लिंक करेगा, इसको बोलते हैं हम ट्रेडर, ठीक है। तो ये जो ट्रेडर होते हैं, पहले तो ये फार्मर्स वगैरह से सामान खरीदते हैं, फिर उसे फाइनल गुड्स में थोड़ा बहुत कन्वर्ट करते हैं और उसके बाद क्या होता है, ये हमें वो सामान बेचते हैं, ठीक है। अब the trader who finally sell product to the consumer is known as retailer. अब वो जो डायरेक्टली कंज्यूमर को जो सामान बेचेंगे वो होंगे रिटेलर। अब देखिए मार्केट एवरीवेयर जो हमारा टॉपिक है, ठीक है। अब ये ज़रूरी नहीं है कि हमें मार्केट से कोई सामान खरीदना है तो हमें बहुत ज़्यादा दूर ही जाना है। आजकल हम अपना जो सामान है वो घर से इंटरनेट से बैठे बैठे भी मंगा सकते हैं अपने फ़ोन से, ठीक है। और वो जो सामान है वो हमारे डिलीवरी सीधे घर पे होगी। आप लोग भी करते होंगे और ऐसा नहीं है कि आप लोगों ने इस चीज़ के बारे में पहले नहीं सुना होगा। ऑनलाइन शॉपिंग जिसको हम नॉर्मल लैंग्वेज में बोलते हैं, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं है कि मार्केट्स में अगर हमें सामान लेना है, मार्केट से सामान खरीदने जाना है तो हमें शॉप्स वगैरह पे ही जाना पड़ेगा, नहीं। देखिए क्रेडिट कार्ड वगैरह से आजकल हम फ्री शॉपिंग फ्री शिपिंग भी ऑप्शन आता है, मतलब फ्री में भी घर पे सामान आता है और कभी-कभी हमें पेमेंट भी करनी पड़ती है। और कुछ सामान ऐसा होता है जो हमें इजीली अपने आसपास नहीं मिल पाता, जिसके लिए अगर हम नेट पे सर्च करें, इंटरनेट पे देखें तो हमें वो सामान इजीली मिल जाता है, इसलिए वो हमारे लिए कन्वीनियंट भी होता है, ठीक है। तो ये मार्केट एवरीवेयर है, मतलब हर जगह हमें मार्केट देखने को मिलती है और हम सामान जो है कहीं से भी परचेज़ कर लेते हैं। और आजकल जो शॉपकीपर्स होते हैं वो भी अपना सामान जो है इंटरनेट पे डाल देते हैं कि जिसको भी ख़रीदना हो वो वहाँ से परचेज़ भी कर सकता है, उनकी शॉप से भी आके ले सकता है। अब देखिए मार्केट एंड इक्वालिटी। अब देखिए, अब हमने देखा है कि कुछ छोटे-छोटे ट्रेडर्स होते हैं, छोटे-छोटे सामान बेचने वाले होते हैं जिनके पास कम पैसा होता है और वो काफ़ी सारा पैसा अपनी शॉप्स पे खर्च नहीं कर पाते, ठीक है, उनको सामान भी ज़्यादा नहीं मिल पाता। ऐसे ही ऐसे भी कुछ सामान खरीदने वाले ग्राहक होते हैं जिनके पास ज़्यादा पैसे नहीं आते होते और वो ज़्यादा अपनी फैमिली तक की नीड्स को पूरी नहीं कर पाते। तो ज़रूरी नहीं है कि बाय मतलब जो सामान खरीद रहे हैं वो ही गरीब हों, जो सामान बेचते हैं वो भी गरीब हो सकता है, ठीक है। अब क्या होता है, वो लोग क्या ज़्यादा बड़ी मॉल्स में अपनी दुकान नहीं खरीद सकते और ये जो थोड़े गरीब लोग होते हैं ये ज़्यादा मॉल से शॉपिंग नहीं कर पाते। तो ये लोग जो होते हैं ज़्यादातर किससे शॉपिंग करते हैं, वीकली मार्केट से। और जो और गवर्नमेंट इसमें बस ज़्यादातर ये बताया गया है कि इनके लिए भी गवर्नमेंट ने कई सारे रूल्स बनाए हैं कि हम जो भी सामान है वो हम ज़्यादा महंगे रेट पे नहीं बेच सकते। शॉपकीपर्स के लिए बनाए कि अगर ट्वेंटी एम आर पी है तो ट्वेंटी ही हम ले, ट्वेंटी फाइव थर्टी भी अगर हम करते हैं तो कंप्लेंट उनके खिलाफ हो सकती है। तो यही बताया है कि इक्वालिटी होनी चाहिए, यानी कि हम ऐसा नहीं है कि ज़्यादा महंगे कस्टमर देख के हम ज़्यादा कि तुम लोग तो थर्टी पे कर सकते हो इस ट्वेंटी की चीज़ के लिए तो तुम ट्वेंटी थर्टी पे करो, तो ये चीज़ गलत है। इक्वालिटी होनी चाहिए और मार्केट हमारे आसपास है। तो ये चैप्टर में हमने देखा कि मार्केट क्या होती है, मार्केट कितने टाइप्स की होती है, ठीक है, और हमने इक्वालिटी भी देखी मार्केट में। होप है आपको वीडियो समझ आई होगी। अगर आपके फिर भी कोई डाउट्स होते हैं तो comment section में पूछ सकते हैं। And if you like watching the education of videos तो do subscribe to my channel. Thanks for watching.